नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। दोस्तों, सबसे बड़ा जो सवाल जो है, काफ़ी ज़्यादा कमेंट जो है मेरे इस कमेंट बॉक्स में आ रहे हैं कि कैसे पता करें कि Refurbished हार्ड डिस्क क्या है। किसी को तो ये भी नहीं पता Refurbished हार्ड डिस्क क्या है या Recertified हार्ड डिस्क क्या है। कैसे पता करें, क्या उसका पैमाना है। और ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा पिछले एक साल से चल रही है। कई बार मेरे साथ हुई, मैं हार्ड डिस्क का जो प्राइस देता हूं उससे लगभग हज़ार रुपए कम का प्राइस जो है दिया जाता है। इतना कम प्राइस दिया जा रहा है, कस्टमर की डीलिंग में प्रॉब्लम आती है। क्यों? क्योंकि जो हार्ड डिस्क आप दे रहे हैं वो हार्ड डिस्क अगले को Refurbished हार्ड डिस्क दिया जा रहा है। आप जो हार्ड डिस्क दे रहे हैं वो हार्ड डिस्क नहीं दिया जा रहा और इसके कारण आपके डील पर असर होता है और गलत काम आप नहीं करना चाहते, लेकिन फिर भी लोग सस्ते प्राइस के चक्कर में फंस जाते हैं। तो इस वीडियो में सबको अवेयरनेस हो जाएगी कि कौन सा Refurbished हार्ड डिस्क है, कौन सा Recertified हार्ड डिस्क है और कौन सा हार्ड डिस्क जेन्युइन है, वो ब्रांडेड है और कंपनी का है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि Refurbished हार्ड डिस्क भी कंपनी का होता है और विदाउट Refurbished हार्ड डिस्क वो भी कंपनी का ही होता है। अब कुछ फेक हार्ड डिस्क भी आ गए हैं जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, जो ओरिजिनल नहीं होते हैं, डी माल होता है, डी प्रोडक्ट होता है, डुप्लीकेट प्रोडक्ट होता है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उसको पहचानें। सबसे पहले Refurbished या Recertified कहां से है? आपका अगर हार्ड डिस्क खराब होता है तो आप कंपनी को देते हैं बनने के लिए, आप कंपनी को बनने के लिए देते हैं, बनने के बाद आपको नया हार्ड डिस्क आपको मिल जाता है और वो जो पुराना हार्ड डिस्क है वो बनाकर कंपनी उसमें Recertified लिखती है, उसमें Recertified, ये याद रखिएगा, Recertified या Refurbished वर्ड लिखती है और वो मार्केट में भेजती है काफ़ी कम प्राइस में, लगभग 60% जो है प्राइस कम होता है नए हार्ड डिस्क के मुकाबले। और इसमें वारंटी 90 डेज की होती है Seagate में, लेकिन ये भी समय-समय के हिसाब से ये कम और आगे होते रहता है, लेकिन एक्चुअल में जो मुझे पता चली है कि 90 दिनों तक होती है। अब आप ये परचेज करते हैं तो सामने वाला आपको 1 ईयर की वारंटी भी देता है और 1 ईयर की वारंटी के कारण आप परचेज कर लेते हैं, लेकिन 1 ईयर की वारंटी वो अपनी ओर से देता है और वो जिस प्राइस पे आपको बेचता है लगभग वो 10-20 को सेल कर चुका होता है और उसके बाद कोई एक डिफेक्ट आता है, तो इस तरह की ये प्रॉब्लम आती है। दूसरी बात कि आप सीसीटीवी के सेक्टर में हैं तो आपका हार्ड डिस्क का जो वर्कलोड है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। वीडियो सर्विलेंस आपको हार्ड डिस्क चाहिए होता है और ओवरराइट के सिचुएशन होता है, खासकर जो Refurbished हार्ड डिस्क होते हैं, Recertified हार्ड डिस्क होते हैं, उसमें ओवरराइट की समस्या काफ़ी ज़्यादा होती है। आपका डीवीआर हीट काफ़ी ज़्यादा होता है, अडेप्टर आपका बहुत ज़्यादा उड़ता है क्योंकि उनको ज़्यादा पावर चाहिए होता है Refurbished हार्ड डिस्क को, इस कारण से ये प्रॉब्लम आती है। तो Refurbished हार्ड डिस्क आप ना लें, आप ओरिजिनल नया हार्ड डिस्क लें, ये बहुत जरूरी है। चलिए अब जानते हैं कि पहचान क्या है। तो चलिए अब जानते हैं कि कैसे पता करें कि ये Refurbished हार्ड डिस्क है, Recertified हार्ड डिस्क है या फिर यह हार्ड डिस्क कंपनी के द्वारा न्यू प्रोडक्शन है। चलिए ये समझते हैं। देखिए, जब भी कोई Refurbished हार्ड डिस्क या Recertified हार्ड डिस्क मार्केट में, चाहे Seagate के द्वारा चाहे WD के द्वारा लाया जाता है तो कंपनी उसमें रिसर्टिफाइड या Refurbished जरूर लिखती है। रिसर्टिफाइड या Refurbished लिखा हुआ रहता, एक ये पहचान है। लेकिन आजकल यह भी लिखा हुआ नहीं आता, अब उसमें डी है या नया है ये पता नहीं, या इसमें क्या हिडन पॉलिसी है, मार्केटिंग पॉलिसी, ये समझ में नहीं आता। लेकिन एक और पहचान है आपको, आप जब भी आप डेट देखेंगे, मैन्युफैक्चरिंग डेट, तो आपको यह जो रियल मैन्युफैक्चरिंग डेट है वो शो होगा। यानी कि अगर वो दो साल पहले बना या एक साल पहले या तीन साल पहले का हार्ड डिस्क है तो वो शो होगा। इसके बाद date of refurbished, date of refurbish या Recertified, ये भी आपको उसमें शो होगा। यानी कि दो डेट उसमें नजर आएंगे, जिससे आपको ये पहचानने में आसानी हो जाएगी कि ये रिफर्बिश हार्ड डिस्क है, Recertified हार्ड डिस्क है या फिर ये न्यू प्रोडक्शन है। अब एक और रास्ता है, बगल में एक ग्रीन कलर के डॉट्स होते हैं या ग्रीन कलर के जो है एक पट्टी जैसी बनी होती है, जो कि ये शो करती है कि हाँ ये हार्ड डिस्क जो है रिफर्बिश हार्ड डिस्क है। अगर आपको ये भी नहीं मिलता है, ये सारी चीज़ें आपको नहीं मिलती है हार्ड डिस्क में, तो आपको पहचानने का एक और जरिया, अगर आप Seagate की बात करें, Seagate का सर्विलेंस आप ले रहे हैं तो सर्विलेंस में स्काई हॉक लिखा हुआ रहता है, जो ये न्यू प्रोडक्शन है। और दूसरी ओर ये पुराने हार्ड डिस्क जिस तरह से आते थे इस तरह से यहाँ पर शो हो गए। तो ये जो पहचान है ये साफ साफ ये इंडिकेट करता है कि ये आपका रिफर्बिश हार्ड डिस्क है और ये आपका जो है नया हार्ड डिस्क। क्योंकि नया डेस्कटॉप हार्ड डिस्क भी आप लेंगे इस Seagate में तो उसमें बाराकोटा लिखा रहेगा, कलरफुल स्टिकर्स होते हैं, मगर ये पुराने में एक वाइट लेवल का जो हार्ड डिस्क है वही हार्ड डिस्क रहता है। तो ये भी एक पहचान है जो कि कोई भी आम इंसान पहचान सकता है। चलिए अब थोड़ा टेक्निकली इसको देखते हैं कि थोड़ी बहुत टेक्नोलॉजी की इंफॉर्मेशन आपको है, आपके पास पीसी है, कंप्यूटर है या फिर लैपटॉप है, तो आप एक सॉफ्टवेयर की मदद से यह पता कर सकते हैं कि हाँ यह हार्ड डिस्क कितना पुराना है और इसमें जो है कितना यूज़ हुआ, उसके बाद इसके वर्किंग परफॉर्मेंस क्या है, इसका हेल्थ क्या है इस हार्ड डिस्क का, साथ ही यह हार्ड डिस्क किस कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है या फिर ये डी है, नकली है, असली है, यह सारी चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। जी हाँ, एक सॉफ्टवेयर मैं आपको बताता हूँ, क्रिस्टल डिस्क इंफॉर्मेशन, ये बिल्कुल फ्री है। आप इस सॉफ्टवेयर को, क्रिस्टल डिस्क इंफॉर्मेशन को जो है, आप इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लीजिए अपने लैपटॉप में, अपने कंप्यूटर, अपने पीसी में, और वहां पर आप हार्ड डिस्क को कनेक्ट कीजिए। जैसे आप अपने हार्ड डिस्क को कनेक्ट करते हैं, जिस हार्ड डिस्क के बारे में आप जानना चाहते हैं, वहां पर आपको वो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको दे देगी। ये एक सही तरीका है हार्ड डिस्क की स्टेटस को, हार्ड डिस्क के हेल्थ को, हार्ड डिस्क असली या नकली है, हार्ड डिस्क रिफर्बिश है, Recertified है या फिर न्यू प्रोडक्शन है, सारी चीज़ों को समझने का। लेकिन जब आप परचेज कर लेते हैं उसके बाद ही इन तरीकों को आप अपना सकते हैं। बिफोर अपनाना है तो मैंने आपको बताया कि मैन्युफैक्चरिंग डेट, जो सबसे आसान तरीका, मैन्युफैक्चरिंग डेट काफ़ी पुराना आपको मिलेगा, उसके बाद आपका पुराने तरीके का हार्ड डिस्क का जो है फेस इस तरह से और नए तरीके का हार्ड डिस्क का फेस इस तरह से आपको मिलेगा सभी कंपनी में। तो आपको समझ में आ जाएगा दूसरा मैन्युफैक्चरिंग डेट, रिफर्बिश डेट या फिर रिसर्टिफाइड डेट। तो इन सभी तरीकों से आप पता कर सकते हैं कि आपका हार्ड डिस्क नया है या हार्ड डिस्क आपको पुराना दे दिया गया है, जिससे आप ठगी के शिकार नहीं होंगे और मार्केट में एक अवेयरनेस फैलेगी, एक सही प्रोडक्ट आप दे सकेंगे, आपको कोई भी कंपटीशन नहीं होगा इस मामले में। उम्मीद करता हूँ ये अपडेट आपको काफ़ी पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।